लीजिए, हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ जो बहुत इजी और बहुत टेस्टी है। फ्रेंड्स, आज एक बहुत अच्छी सी रेसिपी आपके सामने लाई हूँ जो मैंगो से बनी हुई है। इसके साथ ही आजकल जो बच्चों की एक नई प्रॉब्लम मेरे सामने आ रही है, मैं देख पा रही हूँ, वो एक प्रॉब्लम भी आपके साथ डिस्कस करूँगी। आप सोच रहे होंगे कि मैं बच्चों के पीछे ही क्यों पड़ गई हूँ। तो देखिए, जो भी हम लोग जो भी कुछ करते हैं वो सब बच्चों के लिए ही करते हैं और कोरोना के बाद में बच्चों की बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स हैं वो हम सबके सामने आ रही हैं और हर पेरेंट्स उस समस्या को फेस कर रहा है। तो यहाँ पर मैंने लगभग आधा किलो के आसपास आम लिए थे। कोई भी मैंगो आप ले सकते हैं जो आपके घर में इजीली अवेलेबल है, उसको हमने लेकर के ग्राइंड कर लेना है मिक्सी में और उसके बाद में हम नेक्स्ट प्रोसेस में बढ़ेंगे। आम की मिठास के ऊपर डिपेंड करेगा कि आप उसमें शक्कर कितनी डालें। यदि आम अच्छा खासा मीठा है तो आप उसमें शक्कर कम डालें और आपके टेस्ट के ऊपर भी डिपेंड करेगा कि आप कितनी मीठा खाते हैं। तो यहाँ पर मैंने लगभग तीन टीस्पून डाल दी है शक्कर और इसको इसमें डाल करके मिक्स करके मैं गैस पर करूँगी गर्म। हम एक मैंगो सॉस बना रहे हैं। आपके पास अगर मैंगो नहीं है या आपके पास कम मैंगो है तो आप सिंपल शुगर सिरप भी बना सकते हैं। उसमें आप केसर के धागे डाल दीजिए और शुगर सिरप से भी काम हो जाएगा। तो लेकिन मुझे लगा कि मैंगो सॉस बनाऊँगी तो ज़्यादा इन्हेंस टेस्ट होगा, तो इसलिए मैंने मैंगो सॉस बनाया है। तो आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक बच्चों की एक नई जो प्रॉब्लम आ रही है देखने में, मैं चूँकि टीचिंग फील्ड में रह चुकी हूँ तो मुझे ये समझ में आ रहा है बच्चों को देख करके कि बच्चों के सामने एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये आ रही है कि बच्चे स्कूल जाने में आनाकानी कर रहे हैं, वो स्कूल जाना ही नहीं चाहते हैं क्योंकि दो साल से घर में रहते रहते ना उनकी आदत पड़ गई है घर में रहने की और वो स्कूल जाने में बहुत आनाकानी करते हैं। तो इसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस में जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने यहाँ पर दूध लिया है, आधा लीटर दूध लिया है मैंने। आधा लीटर दूध में से एक उसका लगभग वन फोर्थ पार्ट मैंने निकाल लिया और उसमें मैंने मिलाया है कस्टर्ड पाउडर। आधे लीटर दूध में जो वन फोर्थ पार्ट है उसमें मैंने लगभग एक टी स्पून के आसपास, एक डेढ़ टी स्पून के आसपास मैंने उसमें कस्टर्ड पाउडर मिलाया है। जब इस दूध में उबाला जाएगा तो हम, मेरे पास मिल्क मेड है, आप चाहें तो इसको थोड़ा सा रिच टेस्ट देने के लिए ना इसमें मिल्क पाउडर डाल सकते हैं। मिल्क मेड है तो मिल्क मेड डालिए और अगर कुछ भी नहीं डालेंगे ना तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो जब ये इसमें बॉयल आ जाएगा तो मैं इसमें डाल रही हूँ मिल्क मेड जो मेरे पास अवेलेबल है। तो बच्चों की ये जो प्रॉब्लम है ना, उसके लिए बच्चों के लिए हम हम पेरेंट्स को भी बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। उन्हें बताना पड़ेगा कि बेटा स्कूल जाना होता है। कई बार बच्चे को ऐसी प्रॉब्लम भी देखने में आ रही है कि बच्चे टीवी पर देख रहे हैं, अभी तक वो ऑनलाइन क्लास अटेंड कर रहे थे तो बच्चे वहाँ जाकर सहम जा रहे हैं कि जो टीचर आ रही थी ऑनलाइन वो अब यहाँ पर कैसे हो सकती है या वहाँ पर क्या डिसिप्लिन उनको रखना है। तो वो सारी चीज़ें हमें बच्चों को घर से समझानी होगी, उनके साथ हमें थोड़ी सी मेहनत करनी होगी कि उन्हें स्कूल में बिहेव कैसे करना है, यहाँ ऑनलाइन क्लास में और ऑफलाइन क्लास में क्या डिफरेंस है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने कस्टर्ड को बना लिया है और कस्टर्ड को अलग कर दिया है। इसके बाद मेरे घर में ब्रेड के छोटे छोटे टुकड़े पड़े हुए थे, मैंने यहाँ पर उनको एक चौकोर ट्रे में लिया है। मेरी ट्रे थोड़ी सी कम ऊंचाई वाली है, आप जहाँ तक पॉसिबल हो थोड़ी सी ऊँची ट्रे लीजिएगा। तो जो भी टुकड़े मेरे पास पड़े हुए थे ना, उनको सबको मैंने एक ट्रे में जमा दिया है अच्छे से। और इसके बाद में मैं इस पर डालूँगी आ, जो हमारा मैंगो सॉस है वो डालूँगी। मैंगो सॉस के बाद में मैं इसमें रूह डालूँगी केवल कलर के लिए कि जो हम लुकिंग होगी ना वो थोड़ी सी दिखने में अच्छी हो जाए। आप चाहें तो बिल्कुल रूह मत डालिए। और ये देखिए मैंने यहाँ पर मैंगो की परत लगा दी है, उसके बाद में इसमें कस्टर्ड डालूँगी। कस्टर्ड के बाद फिर हम एक लेयर लगाएँगे और उसके बाद में हम ड्राई फ्रूट डालकर इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो मैं अपने पॉइंट पर आगे आती हूँ कि हमें बच्चों को घर में ये बहुत सारा समय हमें देने की ज़रूरत है। ये सही है कि हम पेरेंट्स बहुत ज़्यादा बिज़ी हैं, आजकल के कामकाजी दंपतियों के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है बच्चों को समय देना, लेकिन बच्चे ही तो हमारा सब कुछ है, हम जो भी कुछ करते हैं वो बच्चों के लिए ही करते हैं। तो प्लीज़ आज की जो आवश्यकता है वो बहुत बड़ी ज़रूरत है बच्चों को आपका समय देने की। उन्हें क्वालिटी टाइम दीजिए, उनके साथ टाइम स्पेंड करिए, उन्हें अच्छी बुरी हर बात से अवगत कराइए, उन्हें बताइए कि स्कूल जाना क्यों ज़रूरी है, स्कूल में क्या क्या होता है, स्कूल के जो प्लस पॉइंट है ना वो आप उनको गिनाइए, माइनस पॉइंट नहीं गिनाने हैं। वहाँ पर उनको बताइए कि आप फ्रेंड्स के साथ खेल सकते हैं, मस्ती कर सकते हैं, स्कूल जाने से क्या कितने फ़ायदे होते हैं, क्या आप लर्निंग करते हैं, आप बच्चों के साथ आपको दोस्त मिलते हैं, ये सारी चीज़ें। यानी बेसिक बात ये है ये है कि हमें बच्चों को स्कूल भेजने से पहले उन्हें मेंटली प्रिपेयर करना होगा। आप स्कूल में भी जाइए, टीचर्स से मिलिए और उनसे बताइए अपने बच्चे की प्रॉब्लम के बारे में। बच्चे स्कूल फोबिया का शिकार हो रहे हैं, स्कूल फोबिया से बचाने के लिए आप उन्हें बहुत सारा टाइम दीजिए, उनके साथ प्यार से बातें कीजिए, स्कूल से आने के बाद में उनसे हर एक्टिविटी पर बात कीजिए। यही नहीं, जब वो स्कूल से लौट कर आते हैं उसके बाद में आप हर दिन उनके साथ थोड़ा सा टाइम बिताकर उन्हें अपने स्कूल डेज़ की बातें बताइए। तो इसके साथ ही ये टिप्स बताते बताते मेरे मन की बातें आपके साथ साझा करते करते मैंने यहाँ पर रेसिपी तैयार कर ली है, इसको ठंडा कर लिया है और मैंने इसमें डाले हैं कटे हुए आम और बारीक कटी मेवा। मेवा में मैंने पिस्ता डाला, आप कुछ भी डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये मेरी रेसिपी तैयार है। मेरी कोशिश आपको यदि पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और अपना फीडबैक मुझे देने की कोशिश कीजिए। Thank you.